जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Geo Affairs में। मैं हूं शशांक लखेरा। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जो है NATO को समझने वाले हैं, जिसको नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन कहा जाता है। इसे फ्रेंच लैंग्वेज में ओटान कहा जाता है। लेकिन आखिरकार अमेरिका ने क्यों NATO का जो है फॉर्मेशन किया था? इसके अलावा Russia के लिए सबसे बड़ा खतरा जो है NATO है। NATO को नॉर्थ अटलांटिक अलायंस भी कहा जाता है। ये एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है। इसमें 31 कंट्रीज आपको देखने को मिलेंगे, जिनमें से कि 29 यूरोपियन कंट्रीज हैं और दो नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज हैं। दोस्तों वर्ल्ड वॉर टू के बाद नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी को जो है साइन किया गया था वॉशिंगटन डीसी में 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। उसके बाद NATO का जो है फॉर्मेशन कर दिया गया था। दोस्तों कोल्ड वॉर के समय NATO का सिर्फ एक ही काम था कि जो सोवियत यूनियन से खतरे हैं उनको जो है चेक करना। NATO का मेन हेडक्वार्टर आपको बेल्जियम की कैपिटल ब्रसेल्स में जो है देखने को मिलेगा। इसके अलावा NATO का मिलिट्री हेडक्वार्टर मोन्स बेल्जियम में स्थित है। लेकिन आखिरकार NATO का फॉर्मेशन क्यों किया गया था? NATO को समझने के लिए सबसे पहले हमको वर्ल्ड वॉर टू को जो है समझना होगा। दोस्तों वर्ल्ड वॉर टू के समय पूरी दुनिया दो पार्ट में जो है डिवाइड हो गई थी। एक तरफ एक्सिस पावर थे और एक तरफ एलाइज पावर थे। एक्सिस पावर में जर्मनी, इटली और जापान थे। इसके अलावा एलाइज पावर में सोवियत यूनियन, ग्रेट ब्रिटेन और यूनाइटेड स्टेट्स था। वर्ल्ड वॉर टू 1939 से लेके 1945 तक चला। वर्ल्ड वॉर टू के खत्म होने से लगभग दो से तीन महीने पहले याल्टा कॉन्फ्रेंस जो है फरवरी 1945 में रखी गई यूक्रेन में, जहां पर सारे देशों को जो है बुलाया गया। और इसी कॉन्फ्रेंस में ये डिसाइड हुआ कि जर्मनी जैसे ही वर्ल्ड वॉर टू हारेगा, हम जर्मनी को जो है चार पार्ट में डिवाइड कर देंगे। एक हिस्सा यूएसए के पास होगा, एक हिस्सा इंग्लैंड के पास होगा, एक हिस्सा Russia के पास होगा और एक हिस्सा फ्रांस के पास होगा। दोस्तों इन दिनों Russia जो है USSR कहा जाता था। USSR में सिर्फ Russia ही नहीं बहुत सारे देश आते थे। लेकिन USSR का एक मोटिव ये भी था वर्ल्ड वॉर टू में, हमारी जो ज़मीन जापान हड़प चुका है, यानी कि जो ज़मीन Russia जापान से हार गया था वॉर में, उनको वापस लेना। इनमें सबसे इंपॉर्टेंट लैंड कुरिल आइलैंड है। दोस्तों कुरिल आइलैंड डिस्प्यूट आपको आज भी जापान और Russia के बीच में देखने को मिलेगा। और इसी समिट में यह भी डिसाइड हुआ था कि Russia यूरोप की तरफ जो है कम्युनिज्म को एक्सपांड नहीं करेगा। दूसरी तरफ वो जापान की तरफ एक्सपांड कर सकता है, लेकिन वो यूरोप में जो है कम्युनिज्म को बिल्कुल भी एक्सपांड नहीं करेगा। लेकिन Russia की अग्रेसिव पॉलिसी Russia को ज़्यादा समय तक रोक नहीं पाई। आगे चल के फरवरी 1948 में Russia ने अचानक से चेकोस्लोवाकिया पर अपनी सेना भेज के तख्ता पलट कर दिया और चेकोस्लोवाकिया आज के समय आपको दो हिस्सों में जो है डिवाइड देखने को मिलेगा, एक है चेक रिपब्लिक और एक है स्लोवाकिया।
दोस्तों, इसके अलावा यहाँ पे Russia ने अपनी पपेट गवर्नमेंट को भी जो है एस्टेब्लिश कर दिया। दोस्तों, अगर आज हम Russia को देखते हैं तो Russia सिर्फ एक देश देखने को मिलता है, लेकिन अगर हम वहीं USSR को देखें तो USSR में Russia के साथ साथ Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, Moldova, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Tajikistan, ये सब देश आपको देखने को मिलेंगे। हालांकि बाद में 1991 में जब USSR कोलैप्स हुआ तब ये सब देश जो है USSR से अलग हो गए और सिर्फ Russia जो है बच गया था। जिस तरीके से Russia एग्रेसिवली बिहेव कर रहा था, यूएसए की गवर्नमेंट को ये समझ में आ गया था कि Russia एक्सपांशन जरूर करेगा, क्योंकि चाइना और जापान की भी नीतियां बिल्कुल सेम हैं, दोनों डेमोक्रेसी नहीं चाहते। अप्रैल 1948 में अमेरिका के प्रेसिडेंट ट्रूमैन को यह पता चल गया कि Russia का नेक्स्ट टारगेट टर्की है, तो यूएसए ने एक मार्शल प्लान लेके आया जिसके तहत ये बहुत सारी फंडिंग जो है देशों को प्रोवाइड करेंगे ताकि वो Russia के साथ जो है ना मिले। 4 अप्रैल 1949 को NATO का जो है फॉर्मेशन किया गया था। इस समय सिर्फ 12 देश जो है NATO में शामिल हुए थे। आज के समय NATO में लगभग आपको 31 कंट्रीज जो है देखने को मिलेंगे। दोस्तों, NATO के कॉन्स्टिट्यूशन में आपको 14 आर्टिकल देखने को मिलेंगे। इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल आर्टिकल 5 है। इसमें यह कहा गया है कि NATO में जितने भी कंट्रीज हैं, अगर उन सब देशों में हमला होता है, यानी कि किसी एक कंट्री में हमला हुआ, तो ये माना जाएगा कि ये पूरे NATO ग्रुप पे हमला है। इसके अलावा NATO के जो कंट्रीज हैं वो एक दूसरे के मिलिट्री बेसेस को भी जो है यूज कर सकते हैं। इसके अलावा NATO कंट्रीज में कोई भी आर्म्ड अटैक होता है तो तुरंत उसकी सूचना जो है सिक्योरिटी काउंसिल को दी जाएगी। दोस्तों, अगर हम NATO के मेन ऑब्जेक्टिव की बात करें तो इनका सबसे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्ट है कि हमारे जो मेंबर्स हैं उनको हमको सिक्योर करके रखना है। इसके साथ साथ इनको हमको सेफगार्ड और फ्रीडम भी जो है प्रोवाइड करना है। इसके अलावा जितने भी हमारे मेंबर्स हैं उनके बीच में पीस जो है बना रहे और शांति जो है बनी रही। इसके अलावा अगर कल को कोई भी क्राइसिस आता है तो हम सब देश मिलके इस सब क्राइसिस को जो है इजीली मैनेज कर पाएंगे। इसके अलावा डिफेंस को भी जो है और ज़्यादा मजबूत करना होगा। इसके अलावा NATO ऑर्गेनाइजेशन एक इस तरीके का मीडियम है कि हम यूरोप और अटलांटिक ओशन दोनों ही देशों के बीच में जो रिलेशंस हैं उनको बहुत अच्छे से जो है स्टैब्लिश कर सकते हैं। NATO का लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है मॉडर्नाइजेशन और ट्रांसफॉर्मेशन। दोस्तों, जिस तरीके से अमेरिका अपनी टेक्नोलॉजी को विकसित कर रहा है तो वो अपनी टेक्नोलॉजी NATO के जो देश हैं उनके साथ भी जो है शेयर करता है। इसके अलावा वो हर साल जो है अपनी टेक्नोलॉजी को और एक्सपांड करता जा रहा है। दोस्तों, अगर हम मिलिट्री अलायंस की बात करें तो NATO का मेन एम यह है कि हमको जितने भी देश हैं उनके बीच में ट्रस्ट को जो है बिल्ड करना है और डेमोक्रेसी को जो है स्प्रेड करना है, ना कि कम्युनलिज्म। क्योंकि अगर हम Russia, चाइना, जापान को देखें तो ये कम्युनिस्ट पार्टी पे जो है ज़्यादा फोकस करते हैं, यानी कि जो एक बार यहाँ पे प्रेसिडेंट बन गया तो वो आगे तक वही जो है प्रेसिडेंट रहेगा। लेकिन NATO जो ग्रुप है वो डेमोक्रेसी पे जो है ज़्यादा फोकस करता है। इसके अलावा अगर कोई भी देशों के बीच में विवाद होता है तो उसको शांतिपूर्ण तरीके से यानी कि पीसफुल तरीके से हम जो है उसको सॉल्व कर सकते हैं, कोई मिलिट्री इंटरवेंशन की जो है ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन दोस्तों इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर किसी एक देश पे जो है हमला होता है तो वो ये माना जाता है कि पूरे NATO ग्रुप पे जो है हमला कर दिया गया। इसके अलावा NATO के थ्रू जो NATO कंट्रीज हैं उन्होंने यूरोप के साथ साथ अपने रिलेशन अटलांटिक कंट्रीज से भी जो है काफ़ी अच्छे बना के रखे हुए हैं। NATO का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है डिकेड प्लान। हर दस साल में अपनी टेक्नोलॉजी को इवॉल्व करना और अपनी टेक्नोलॉजी को शेयर करना, ये जो है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है NATO का। अभी अगर हम देखें तो डे बाय डे टेक्नोलॉजी जो है चेंज हो रही है, तो सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए, अपनी सिक्योरिटी सिस्टम को और बेहतर बनाने के लिए ये सब देश अपनी टेक्नोलॉजी को जो है शेयर करते हैं और मॉडर्नाइज जो है करते जा रहे हैं। दोस्तों आज के समय जो सबसे बड़ा थ्रेट है वो साइबर थ्रेट है। तो अपनी सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए ये सब देश आपस में अपनी टेक्नोलॉजी को जो है बिल्ड करते हैं और जो NATO अलायंस के मेंबर्स हैं उन्हीं कंट्रीज के बीच में उस टेक्नोलॉजी को जो है शेयर करते हैं। लेकिन दोस्तों सिर्फ NATO से यूएसए ने Russia को जो है यूरोप में एंटर होने से रोक दिया था, लेकिन अभी भी बाकी कंट्रीज जो हैं Russia के लिए एक ऑप्शन थी। इसी को देखते हुए 1954 में यूएसए ने South East Asian Treaty Organisation को जो है फॉर्म किया, जिसको सियाटो कहा जाता है। ये भी NATO की तरह एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन थी, कलेक्टिव डिफेंस पे जो है ये काम करती थी साउथ ईस्ट एशिया में। इसको साउथ ईस्ट एशियन जो कंट्रीज हैं उन्होंने 1954 में मनीला में जो है साइन किया था। इसके अलावा इसको 19 फरवरी 1955 को बैंकॉक में जो है बना दिया गया था और इसका हेडक्वार्टर बैंकॉक में ही रखा गया। मेनली आठ कंट्रीज ने सियाटो को जो है फॉर्म किया था। लेकिन दोस्तों जहां एक तरफ यूएसए ने NATO को जो है बनाया था, वहीं दूसरी तरफ Russia ने भी WARSAW Pact को जो है बना दिया था। इसको वॉर पैक्ट भी कहा जाता है, जो कि 1955 में बना था। वॉर पैक्ट में कलेक्टिव डिफेंस की जो है बात करी गई थी। जिस तरीके से एक तरफ NATO और उसके अलायंस थे, वहीं दूसरी तरफ सोवियत यूनियन और उसके साथ साथ सात और भी कंट्रीज थी। इसमें Albania, Bulgaria, Czechoslovakia, East Germany, Hungary, Poland, Romania, ये सब देश थे। अल्बेनिया ने 1968 में इसको पूरी तरीके से विड्रॉ कर दिया था। लेकिन दोस्तों ये पैक्ट ज़्यादा समय तक जो है Russia चला नहीं पाया, क्योंकि Russia जो है सिर्फ अपने देश पे फोकस करता था। USSR के जो बाकी भी कंट्रीज थी ना, जो सेंट्रल एशिया के देश थे, इसके अलावा जॉर्जिया वगैरह थे, ये सब देश जो हैं Russia से इस बात पे नाराज थे कि Russia अपने देश पे जो है एक्सपांशन कर रहा है, अपने देश पे टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहा है, लेकिन हमें कुछ भी जो है नहीं दे रहा। इसी को देखते हुए 1991 में Russia जो है पूरे तरीके से टूट गया, यानी कि USSR पूरे तरीके से कोलैप्स हो गया और इस पैक्ट का भी जो है अंत हो गया।
अंत इस तरीके से हुआ कि USSR पूरे तरीके से डिसॉल्व हो गया, सब देश जो है टूट गए और Russia जो है सिर्फ आज का Russia रह गया। लेकिन दोस्तों क्या NATO जो चाहता था वो उसने कर लिया? जी हाँ, NATO ये चाहता था कि Russia जो है अपनी हद पे रहे, वो यूरोप में एंटर ना हो। लेकिन अब अगर आप देखोगे तो जो यूएसए है, यानी कि जो NATO कंट्रीज हैं, वो Russia के पास तक पहुंच चुकी हैं, क्योंकि रिसेंटली फिनलैंड ने जो है NATO को ज्वाइन कर लिया है। दोस्तों एक तरफ Russia ने जब यूक्रेन पे हमला किया तो NATO कंट्रीज ने बहुत सारी जो है मदद करी यूक्रेन को, बहुत सारे जो है हथियार दिए। तो अभी भी अगर आप देखोगे तो Russia जो है वॉर में उलझा हुआ है और बाकी जो NATO कंट्रीज हैं वो अपनी टेक्नोलॉजी को जो है डेवलप कंटिन्यूसली कर रही हैं। लेकिन दोस्तों अब NATO कंट्रीज Russia के दरवाजे तक जो है पहुंच चुकी हैं। और 2014 में जब यूक्रेन ने ये कहा था कि हम यूरोपियन यूनियन को ज्वाइन करेंगे, तब Russia ने जो है मना किया था कि ऐसा नहीं करो। और उसी समय 2014 में Russia ने क्रीमिया को जो है हत्या लिया था। अब अगर आप देखोगे तो प्रेजेंटली जो है वॉर चल रही है यूक्रेन में और एक तरफ फिनलैंड तक जो है यूएसए की फोर्सेस पहुंच चुकी है। यानी कि आज के समय NATO ने काफ़ी हद तक जो है Russia को पीछे कर दिया है। और दोस्तों अगर Russia यूक्रेन वॉर थोड़ा और लंबे समय तक चलेगी तो इससे Russia को जो है काफ़ी ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता है।
लेकिन यूएसए अभी यहाँ पे भी नहीं रुका है। यूएसए का ये प्लान है कि आने वाले समय में ये NATO प्लस को भी जो है बनाएंगे और इसमें इंडिया को भी जो है शामिल करना चाहते हैं। लेकिन भारत की सरकार ने क्लियरली यहाँ पे इस चीज़ को कह दिया है कि हम NATO प्लस में जो है बिल्कुल भी शामिल नहीं हो पाएंगे, क्योंकि देखिए NATO जो कंट्रीज़ है ना, खासकर यूएसए, यूएसए जो डेवलप्ड कंट्री है, लेकिन अभी हमको डेवलपमेंट करना है, तो अगर हम किसी भी वॉर पे जाते हैं तो इससे हमारे देश को एक बहुत बड़ा जो है नुकसान होगा और हमारा देश कई साल जो है पीछे चला जाएगा।
तो एट लास्ट I hope कि आपको जो है इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा ज़रूर। इसी के साथ ये था इस वीडियो का। सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।